Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
YouTube पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे। भारत में गलवान वैली में चीनी फ़ौजियों की बर्बरियत और बैक स्टैबिंग की वजह से 20 भारतीय फ़ौजियों की शहादत के बाद भारत में इस वक्त कोरोना पेंडेमिक के साथ साथ दूसरी बड़ी बहस जो बन चुकी है और वो है चीन का भारत के साथ एक ज़ालिमाना और धोखाधड़ी पर मुश्तमिल रवैया और भारत के नौजवानों की शहादत। मगर इसके साथ साथ जो सबसे बड़ी बहस भारत में चल रही है वो ये है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी चीन के आगे झुक गए हैं। राहुल गांधी ने तो यहाँ तक कह दिया कि नरेंद्र मोदी जी का नाम बदलकर अब सुरेंद्र मोदी रख दिया जाए। तो क्या ये जो कंपैरिजन है या ये जो बहस है, क्या ये इंसाफ पर मबनी है? इस सिलसिला में मैं सबसे पहले एक वीडियो क्लिप दिल्ली के चीफ मिनिस्टर केजरीवाल जी का आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। उन्होंने जिस ढंग के साथ इस सारी बहस को सम अप किया अपने इस मुख्तसर वीडियो में, वो देखने और सुनने के लायक है। उन्होंने कहा कि चीन के मसला पर राजनीति ना की जाए और उन्होंने ये भी वाज़ेह तौर पर कहा कि इस वक्त भारत को दो चैलेंजेस पेश हैं, एक तो चीनी वायरस का और दूसरा बड़ा चैलेंज चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के एक इंतहाई ज़ालिमाना और धोखाधड़ी पर मबनी इकदाम का।
आज पूरा देश चाइना के खिलाफ दो युद्ध लड़ रहा है। एक चाइना के द्वारा भेजे गए वायरस के खिलाफ और दूसरा चाइना के खिलाफ बॉर्डर के ऊपर युद्ध लड़ रहा है।
वायरस के खिलाफ हमारे डॉक्टर, हमारे नर्स, ये सब युद्ध लड़ रहे हैं और बॉर्डर के ऊपर हमारे सैनिक युद्ध लड़ रहे हैं। आज पूरा देश हमारे डॉक्टर्स के साथ एक तरफ खड़ा है और हमारे दूसरी तरफ हमारे सैनिकों के साथ खड़ा है। और इन दोनों युद्धों को हमें पूरे देश को मिलकर लड़ना है। इसमें बिल्कुल राजनीति नहीं होनी चाहिए, इसमें कोई पार्टीबाजी नहीं, कोई गुटबाजी नहीं। सारे देश को एक होके कोरोना के खिलाफ भी युद्ध लड़ना है और चाइना के खिलाफ भी हमें युद्ध लड़ना है। हमारे 20 जवान पीछे नहीं हटे, हम पूरे देश भी पीछे नहीं हटने वाला। जब तक हम जीत नहीं जाएंगे तब तक देश पीछे नहीं हटेगा। जय हिंद।
दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल का ये कहना बहुत ही अहम है, अगरचे वो अपोजिशन लीडर हैं, मगर उन्होंने जिस तरह बसीरत का इजहार किया वो मेरा ख्याल है भारत के तमाम अपोजिशन लीडरों को तवज्जो से सुनना चाहिए और इसके साथ साथ भारत के अपोजिशन की हमायत करने वाले मीडिया को भी इस बात पर तवज्जो देना चाहिए। यहाँ पर भारत के एक यूट्यूबर ब्लॉगर ने जिस तरह प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के हवाले से अपनी क्रिटिसिज्म पेश की, वो क्रिटिसिज्म सुनकर वाज़ेह तौर पर अंदाज़ा होता है कि अपोजिशन भारत की इस सूरत हाल को एक्सप्लॉइट करना चाहती है और इस सूरत हाल से अपने मानी क्रिएट करना चाहती है।
नमस्कार, मैं हूं धर्मेंद्र, आप देख रहे हैं ऑनलाइन न्यूज इंडिया। एक पुराना मुहावरा है, अकल बड़ी या भैंस बड़ी, ये आपने जरूर सुना होगा। लेकिन मौजूदा परिस्थितियों में एक नया मुहावरा निकला है और वो नया मुहावरा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए है, इमेज बड़ी या देश बड़ा। हमने लगातार देखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस तरह से फैसले लिए, नोटबंदी का फैसला लिया, गरीबों की कमर टूट गई, जीएसटी का फैसला लिया, व्यापारियों की कमर टूट गई, और अब हाल में ताजा फैसला लिया, अचानक से लॉकडाउन लगाने का फैसला, प्रवासी मजदूर दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर हो गए। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 19 जून को सर्वदलीय पार्टी की मीटिंग के बाद में एक बयान दिया और उस बयान का खामियाजा पूरा देश को भुगतना पड़ेगा, पूरे देश को उस बयान का खामियाजा भुगतना पड़ेगा। और जिस बयान को लेकर के अब जो है वो छीछालेदर शुरू हो गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि ना तो हमारी सीमा में कोई घुसा है, ना कोई घुसा हुआ है और ना ही किसी ने हमारी किसी पोस्ट पर कब्जा किया है। प्रधानमंत्री जी का यह बयान उनको शायद अंदाजा भी नहीं था, या यूं कहे कि उनको अंदाजा था लेकिन उन्होंने अपनी इमेज से समझौता नहीं किया और देश के साथ में समझौता कर लिया।
एक क्रिटिसिज्म प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के हवाले से सुना, जिसमें वो ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी डर गए और वो ये भी कहने की कोशिश कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के वो दावे कहाँ गए जो वो अपनी बहादुरी के और 36 इंच चौड़ी छाती के किया करते थे। भारत के अपोजिशन लीडर्स और भारत का अपोजिशन मीडिया इस वक्त चीन की भारत के साथ जो सूरत हाल है वो पाकिस्तान के साथ सूरत हाल को कंपेयर कर रहा है। ये एक बहुत बड़ी गलती है, मैं ये समझता हूँ कि ऐसा नहीं किया जा सकता। उसकी वजह ये है कि चीन और भारत मुकाबले की दो बड़ी नेशंस हैं, अपने इकॉनमी के साइज़ में भी, अपने आबादी के साइज़ में भी, और इसके साथ साथ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी किस तरह कोई बहुत रेडिकल इकदाम उठा सकते हैं ये अभी कहना मुश्किल है, इसलिए कि सूरत हाल बहुत पेचीदा है। भारत की चीन के साथ जो इस वक्त फेस ऑफ की सूरत हाल है उसको पाकिस्तान की सूरत हाल के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता, क्योंकि ना तो पाकिस्तान के साथ भारत की काबिल ज़िक्र तजारत है और ना ही दोनों का साइज़, इकॉनमी और पॉपुलेशन के एतबार से एक जैसा है, जबकि चीन के साथ मामला दूसरा है। चीन बिलाशुबा अपने उस खित्ते में एक्सपेंशनिज्म की पॉलिसी को आगे लेकर चल रहा है। भारत की कोशिश रही, ना सिर्फ प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की हुकूमत में बल्कि इससे पहले भी कोशिश रही कि चीन के साथ अननेसेसरी कन्फ्रंटेशन ना हो, लेकिन अगर सूरत हाल काबू से बाहर होती है तो यकीनी तौर पर भारत की आर्मी, भारत की हुकूमत इस बात की अहल है कि वो चीन के हमलों का ताबड़तोड़ जवाब दे सकें। मगर मसले का ये हल नहीं जिस तरह अपोजिशन के कुछ लीडर या कुछ मीडिया प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को प्रवोक करना चाहते हैं, यूं लगता है कि जैसे वो चीन का पर्पस सर्व कर रहे हैं। अब आप राहुल गांधी का एक ट्वीट ही देखिए, उसमें वो कहते हैं कि Prime Minister has surrendered Indian territory to Chinese aggression. If the land was Chinese, why were our soldiers killed? Where were they killed? Rahul Gandhi ने ये दो सादा से सवालात बज़ाहिर पोज किए हैं प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और उनकी हुकूमत को। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने जब से ये कहा कि कोई भी चीनी सिपाही भारत की सरजमीन के अंदर नहीं घुसा, तब से भारत का opposition media towards BJP government और भारत के अपोजिशन लीडर इस बात पर सियासत चमका रहे हैं कि आखिर फिर इस तसादम की नौइयत क्यों आई थी। भारत की सरकार का ये कहना है कि उनको घुसने से रोकने की कोशिश में ये तसादम हुआ और इस तसादम के नतीजा में 20 भारतीय फ़ौजियों ने अपनी जानें पेश की, लेकिन चीन को अपनी सरहद के अंदर नहीं आने दिया। बीजेपी हुकूमत के सादा से जवाब को अपोजिशन तस्लीम करने को तैयार नहीं, वो अपनी इस पर सियासत चमका रहे हैं। उनके इस सियासत चमकाने पर ही एक और अपोजिशन लीडर अरविंद केजरीवाल, जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने खुलकर कहा कि इस मसला पर आप अपनी सियासत न चमकाएं, बल्कि इस हकीकत को समझें कि चीन के दो इस वक्त थ्रेट भारत को दरपेश हैं, एक चीनी कोरोना वायरस का और दूसरा चीन की फ़ौज के ज़ालिमाना हमले का और चीन की तरफ से आने वाले किसी भी मुमकिना ख़तरे का। लेकिन लगता है कि भारत की अपोजिशन और उनके हामी और बीजेपी की सरकार को हर मरहला, हर मौका पर डेमोनाइज करने वाले, चाहे वो सो कॉल्ड लेफ्ट के एलिमेंट्स हों, इंटेलेक्चुअल्स हों या पॉलिटिशियंस हों, वो कोई मौका हाथ से जाने नहीं देते। उनका एक ही मौक़िफ़ होता है कि किसी तरह से बीजेपी सरकार और मोदी जी को एक ऐसा इम्तहान दिया जाए, एक ऐसे इम्तहान में डाला जाए कि वो हर वक्त मुश्किल में रहें, चाहे मुल्क कोरोना जैसी मोहलिक बीमारी से गुज़र रहा हो, चाहे मुल्क को चीन जैसे मूज़ी दुश्मन का सामना हो, मगर ये अपोजिशन लीडर या इनका हामी मीडिया हर वक्त यही चाहता है कि किसी न किसी तरह से भारत की मौजूदा सरकार को प्रोवोक किया जाए और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को प्रोवोक किया जाए। मगर ये सूरत हाल बहुत पेचीदा है। प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस पर कोई पॉलिटिकल डिसीजंस नहीं ले सकते, कोई पॉलिटिकल प्रोवोकेशन नहीं कर सकते। उनको पूरी ब्रीफिंग पहले आर्मी से लेनी होती है और वो ब्रीफिंग ज़ाहिर है ऐसी है जो सेंसिटिव नौइयत की है और वो मीडिया के सामने उसका इजहार भी नहीं कर सकते और ना ही वो ब्रीफिंग पब्लिकली ले सकते हैं। वो ब्रीफिंग बिहाइंड द डोर है और उन तक वो ब्रीफिंग बिलाशुबा पहुंच रही है और उस ब्रीफिंग के नतीजा में ही प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी अपने पेशेंस का मुजाहरा भी कर रहे हैं और अपोजिशन और उनके हामी मीडिया के ताबड़तोड़ हमलों का प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी और बीजेपी सरकार बिलअमूम खामोशी की सूरत में ही जवाब दे रहे हैं, क्योंकि मामलात बहुत सेंसिटिव हैं और इन मामलात के सिलसिला में सिर्फ और सिर्फ भारत की आर्मी की ब्रीफिंग ही काफ़ी नहीं है, बल्कि वो जो ग्लोबल और इंटरनेशनल सिनेरियो है उसको भी भारत की सरकार पेश नज़र रखी हुई है। और लाजमी तौर पर हम कह सकते हैं कि भारत की सरकार बैकडोर डिप्लोमेसी के हवाले से इस वक्त बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज़ के साथ भी अपने राब्ते में है। लिहाजा अपोजिशन और उनके हामी मीडिया की जो सतही बातें हैं, सुपरफिशियल बातें हैं, उसका जवाब ना देना ही इस वक्त दानिशमंदी है। इसी सूरत हाल में हम भारत के सीजन जर्नलिस्ट भी देखते हैं, जैसे शेखर गुप्ता हैं, वो भी बात करते हैं कि unlike Nehru, Modi has no critic in his cabinet, but he shares one weakness with him, a larger than life public image and a thin skin. Xi sees that. From Doklam to Pulwama, he has noticed how vital quote unquote face is for Modi's domestic politics. बहुत ही सीजन जर्नलिस्ट हैं शेखर गुप्ता जी। इनकी कुछ बातें बहुत डेप्थ पर मबनी होती हैं, कुछ बातें वो शायद पोलिटिसाइज़ कर देते हैं। शायद वो इस आर्टिकल में यही कहना चाह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस मामले में बहुत कच्चे जा रहे हैं और इस बात का अंदाज़ा प्रेसिडेंट जी को है। यूं चाइना इंडिया के फेस ऑफ के मामला पर मोदी जी के इमेज के हवाले से एक ऐसी बहस भारत में छिड़ी है जो ऑफ कोर्स भारत के अपोजिशन लीडर्स और उनके हामी मीडिया और यूट्यूब ब्लॉगर्स ने छेड़ी है। वो सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि मोदी जी को अपना इमेज बहुत अजीज़ है और इसके अलावा मोदी जी को भारत के इंटरेस्ट अजीज़ नहीं है। हालांकि जिस तरह की डिबेट ये लोग भारत में कर रहे हैं, इससे उनकी अपनी नाइविटी का अंदाज़ा होता है, इससे उनकी अपने भोलपन का अंदाज़ा होता है, या फिर वो अपनी तरफ से जो अय्यारी दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, यानी सूरत हाल को पोलिटिसाइज़ करके बीजेपी को नीचा दिखाने की जो कोशिश कर रहे हैं, वो किसी सूरत भी कामयाब होती नज़र नहीं आती, क्योंकि बीजेपी के इमेज को ये सीएए के भरपूर प्रोटेस्ट के दौरान भी ख़राब नहीं कर सके और दिल्ली राइट्स करवा के भी ख़राब नहीं कर सके। तो ये मामला तो भारतीय समझते हैं कि उनके बहुत ही नेशनल इंटरेस्ट का है और भारतीयों की अक्सरियत भारत की मौजूदा हुकूमत के साथ है और वो समझते हैं कि ये बहुत ही सेंसिटिव मामला है। इसी सिलसिला में भारत की अपोजिशन और उसकी हमायत करने वाले जर्नलिस्ट कुछ ऐसे साबिक फ़ौजी अफसरों के बयानात को भी सर्कुलेट कर रहे हैं जो बयानात वो समझते हैं कि उनके हक में जाते हैं। एक ऐसा ही बयान Twitter पे आप भी आजकल देख रहे होंगे।
जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने बोला है कि आ, वहाँ पर जो है चीनियों ने हमारी कोई ज़मीन नहीं ली है, ना कोई पोस्ट लिया है, तो ये थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि अचंभे की बात है, जहाँ पर ग्राउंड रियलिटी जो है कुछ और बोलता है, रिपोर्ट्स जो मीडिया की, बाकी जितने भी मतलब यहाँ के लोकल्स हैं उनका कहना, तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए उन दोनों के बीच में थोड़ा मतभेद।
इस बयान में भी ये फौजी अफसर बहुत मोहतात ज़ुबान अख्तियार करते हैं, मगर ये बात याद रखनी होगी कि इस वक्त की जो फौजी लीडरशिप है, जो फेस ऑफ के डायलॉग में भी शरीक है और जो लद्दाख में चीनी फौजियों को भी फेस कर रही है, उनको ग्राउंड रियलिटीज़ का अंदाज़ा है। वो यकीनी तौर पर प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी के साथ और उनकी सरकार के साथ ये मामला डिस्कस कर रहे होंगे। और जैसा कि मैंने पीछे कहा कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी बहुत सारे वेस्टर्नर कंट्रीज़ के जो इदारे हैं वो भी इस वक्त भारत की टॉप इंटेलिजेंसिया के साथ बातचीत कर रहे होंगे। लेकिन ये वो बातें हैं जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी पब्लिकली नहीं कह सकते, अपने Twitter पे नहीं लिख सकते और ना ही अपोजिशन और उनके हामी जर्नलिस्ट या एक्सट्रीम लेफ्ट के लोगों को जवाब दे सकते हैं। लिहाजा बज़ाहिर यही लगता है कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जिस तहम्मुल, बुर्दबारी और बर्दाश्त के साथ इस सारी बातचीत को, सारे मसले को बर्दाश्त कर रहे हैं, वो यकीनी तौर पर गुड स्ट्रेटजी का हिस्सा है। लेकिन ये बात भी तय है कि भारत के कुछ अपोजिशन लीडर और उनके हामी ब्लॉगर्स, जर्नलिस्ट जिस तरह की प्रोवोकेटिव लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहे हैं, दर हकीकत वो चीनी एजेंडे और चीनी प्रोपेगेंडे की हमायत करने वाली बातें हैं। इस सिलसिला में एपॉक टाइम ने चीन के प्रोपेगेंडे के हवाले से एक मुख्तसर न्यूज़ रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर कहा कि चीनी प्रोपेगेंडा किस तरह काम करता है।
A top Republican on the House Foreign Affairs Committee is considering tough tactics to counter China's propaganda campaign. It's a move that was used effectively by the U.S. against the Soviet Union during the Cold War.
The leader of the GOP-led China Task Force is pushing to form a special group to counter Chinese regime propaganda. In an article published in The Hill, Congressman Michael McCaul is calling to establish a State Department-led interagency group, saying he will soon introduce a bill about it. The idea is for a modern-day version of the Active Measures Working Group. The group was formed during the Cold War to counter aggressive Soviet Union propaganda, propaganda that claimed U.S. scientists developed the AIDS virus as part of biological weapons research.
McCaul said the U.S. right now is facing a similar situation. The Chinese Communist Party has actively launched a propaganda campaign against the U.S. China's foreign ministry spokesperson said on Twitter that the CCP virus originated from the U.S., hinting that the U.S. Army brought the virus to Wuhan. Twitter refused to take the post down, saying the misinformation does not violate its policies.
यहाँ कनाडा में कैनेडियन बलोच के ज़ेर एहतमाम होने वाले एक प्रोटेस्ट में बलोची रहनुमा डॉक्टर ज़फ़र बलोच ने वाज़ेह तौर पर चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी की मुखालफत की।
Baloch people are fighting against the Pakistani army, against the People's Liberation uh, Army uh, of China, and in which the decisions are made in Islamabad, in GHQ of uh, Rawalpindi, where the army headquarters are, and also by the Communist Party of China. They are equally criminal partners in Pakistan's slaughter and atrocities taking place in Balochistan.
इसी तरह बलोच नेशनल मूवमेंट के चेयरमैन खलील बलोच ने अपने Twitter मैसेज में भारत के साथ अपनी यकजहती का इजहार करते हुए वाज़ेह तौर पर कहा कि वो पीपल्स लिबरेशन आर्मी के भारतीय फ़ौज पर हमले की भरपूर मजम्मत करते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि भारत चाइना फेस ऑफ के इस बहुत ही सेंसिटिव और कॉम्प्लेक्स मामला के पेश नज़र भारत की अपोजिशन और उनका हामी मीडिया अपनी लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हुए थोड़ी एहतियात बरते, क्योंकि इससे चीन के मफादात को ज़्यादा फ़ायदा होगा और भारत को इस तरह की लैंग्वेज का नुकसान ही नुकसान है, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी, उनकी सरकार, भारत की आर्मी, भारत के हसास इदारे इस सारे मामले में खुलकर बात नहीं कर सकते, इसलिए कि ये बहुत ही सेंसिटिव मामलात हैं। और जैसा कि मैंने शुरू में अरविंद केजरीवाल की वीडियो आपको दिखाई थी, वही वीडियो मैं इस शो के आखिर में दोबारा दिखाना चाहता हूँ, ताकि उनकी बात जो खुद अपोजिशन लीडर भी हैं मगर वो समझदारी की बात कर रहे हैं, उनकी बात को भारत की बाकी अपोजिशन को सुनना और देखना चाहिए। यूट्यूब पर TAG TV का चैनल सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए। किसी किस्म का चैलेंजिंग ज़माना हो, TAG TV अपने व्यूज़ और न्यूज़ लाने में देर नहीं करता। आपका तआवुन भी हमें चाहिए। TAG TV को अगर आप स्पॉन्सर्स कर सकें, आप इश्तहार दे सकें, तब भी हम आपके बहुत शुक्रगुजार होंगे।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.